हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री। एक और दो ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है, अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम टू का प्रैक्टिस नंबर थ्री है। साथ ही साथ मैं आप लोगों से एक चीज़ और बता दूं, बहुत सारे लोगों का ये था कि sir current affair current affair current affair का मैं चार वीडियोज आप लोगों को वीकली फॉर्म में दे दिया हूँ। पीछे के सारे मंथ के आप लोग जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। करंट अफेयर नाम का एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वो मंथ का चार वीडियो देख लीजिएगा, उतना काफ़ी है आपके Bihar SI mains के लिए करंट अफेयर, क्योंकि जितना प्री में करंट अफेयर पूछा गया था उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा मेंस में करंट अफेयर आपसे। साथ ही साथ अगर आप हमारे pdf चाहते हैं या और भी study material चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप मेरे प्लेटफॉर्म टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां कि आपको सारे pdf मिल जाएंगे और Bihar SI mains से सारे रिलेटेड आपको study material मिल जाएंगे। साथ ही साथ एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूं, आज मैं जो प्लेटफॉर्म का ये जो टेस्ट सीरीज है इसका जो अस्सी क्वेश्चन जो जीके जीएस का है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, लेकिन जो pdf आपको ग्रुप पे मिलेगा उसमें हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और वो जो ट्वेंटी मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन होगा आप वो उसे खुद से बनाइएगा, उससे रिलेटेड भी कोई अगर प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। चलिए तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल से नए जुड़े हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आज का जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो कह रहा है कि पुराने दस्तावेजों की प्राचीन लिपि के अध्ययन को क्या कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी पैलियोग्राफी। देखिए अगर हम बात एपिग्राफी की करते हैं तो एपिग्राफी कहा जाता है शिलालेखों का अध्ययन का, ठीक है। अगर हम बात आर्कियोलॉजी का करते हैं तो आर्कियोलॉजी का मतलब होता है कि जो चीज़ उत्खनन में या खनन से मिलता है, जैसे हम लोग को हड़प्पा संस्कृति में पढ़े होंगे कि ये चीज़ की खुदाई इसने करवाया, तो जो उत्खनन से मिलता है मतलब आर्कियोलॉजी का सिंपल सा मतलब होता है कि उत्खनन से प्राप्त वस्तुओं के आधार पर इतिहास लेखन की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है, आर्कियोलॉजिकल कहा जाता है, आर्कियोलॉजी कहा जाता है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू हमारा कह रहा है कि सुत्त पिटक का विभाजन कितने निकाय में किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी पांच निकाय में किया गया है। अब बात आती है कि सुत्त पिटक है क्या। देखिए अगर हम बौद्ध धर्म की बात करते हैं तो बौद्ध धर्म का एक सबसे पवित्र धर्म ग्रंथ है जिसका नाम है त्रिपिटक, ठीक है। क्या नाम है? त्रिपिटक नाम है। अब इस त्रिपिटक को तीन भागों में बांटा गया है। तीन भागों में कौन कौन से भाग में बांटा गया है? पहला है विनय पिटक, दूसरा है सुत्त पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक। तो यही दूसरा वाला है सुत्त पिटक जिसकी बात यह क्वेश्चन कर रहा है। अगर हम बात सुत्त पिटक की करते हैं तो सुत्त पिटक को भी पांच भागों में बांटा गया है। पहला पार्ट है, पहला पार्ट है दीघ निकाय, दूसरा है मध्यम निकाय, तीसरा है संयुक्त निकाय, चौथा है अंगुत्तर निकाय और पांचवा है खुद्दक निकाय। ठीक है, एक चीज और सुत्त पिटक से याद रखिएगा कि सुत्त पिटक को बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, question number third. Question number third कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता मांडा किससे संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, अगर हम बात मांडा की करते हैं तो मांडा कहाँ है? चिनाब नदी के किनारे जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक है, कौन से नदी के किनारे? चिनाब नदी के किनारे। नदी भी याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। देखिए मैं आपको हड़प्पा संस्कृति यानी सिंधु घाटी सभ्यता का पूरा विस्तार में आप लोगों को अगर बताऊं, अगर इससे विस्तार की बात कीजिएगा तो देखिए यहाँ क्या है, यहाँ है चिनाब। ठीक है, चिनाब नदी पर मांडा। ठीक है, क्लियर है। अगर हम इस डायरेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ क्या है, दाइमाबाद। दाइमाबाद है महाराष्ट्र में, गोदावरी नदी के किनारे। यहां की अगर बात करते हैं तो इधर है सुक्ताडोर, कहाँ? बलूचिस्तान में, दासक नदी के किनारे। क्लियर है। अगर इस डायरेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ है आलमगीरपुर, जो कि है यूपी में, उत्तर प्रदेश में, कौन से नदी के किनारे? हिंडन नदी के किनारे। तो ये था हड़प्पा संस्कृति का विस्तार चारों डायरेक्शन में। आशा करता हूं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fourth. Question number fourth कह रहा है कि इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे के रूप, हैप्पीनेस डे के रूप में कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 20 मार्च को। अगर हम बात 20 मार्च की करते हैं तो 20 मार्च से और याद रखिएगा कि 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस भी मनाया जाता है। ठीक है, विश्व गौरैया दिवस भी 20 मार्च को मनाया जाता है। अगर हम बात यहीं पे 15 जनवरी की कर लेते हैं तो 15 जनवरी से याद रखिएगा 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। अगर हम बात 23 फरवरी की करते हैं तो 23 फरवरी को याद रखिएगा world peace and understanding day मनाया जाता है। ठीक है, और अगर बात करते हैं 31 मार्च को तो 31 मार्च को मनाया जाता है world backup day, backup day. Clear हो गया। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fifth. Question number fifth कह रहा है कि इनमें से किस जैन तीर्थंकर का प्रतीक सिंह है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Mahavir. Mahavir जो थे उनके, उनका जो प्रतीक चिन्ह था वो था सिंह। महावीर की अगर हम बात करते हैं तो जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर हुए थे और ये महावीर जो थे वो 24वां तीर्थंकर थे और जो कि अंतिम तीर्थंकर हुए जैन धर्म का। क्लियर है।
अगर हम बात ऋषभ देव की करते हैं तो ऋषभ देव जो थे उनके प्रतीक चिन्ह क्या था? सांड था। अगर बात हम पार्श्वनाथ की करते हैं तो पार्श्वनाथ तेईसवें गुरु थे, मतलब महावीर के जस्ट पहले वाले थे, तेईसवें तीर्थंकर थे, और इनका प्रतीक चिन्ह क्या था? सर्प था, मतलब सांप था। क्लियर है सब चीज? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number six. Question number six कह रहा है किसको कुनिक के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आजात शत्रु। आजात शत्रु को क्या? कुनिक के नाम से जाना जाता है। देखिए अब बात करते हैं हम आजात शत्रु को, तो आप एक नाम से एक नाम से भली भांति परिचित होंगे, वो है बिंबिसार। अब बिंबिसार का बेटा ही था आजात शत्रु, ठीक है, मतलब बिंबिसार जो था वो आजात शत्रु का पिता था। देखिए और ये जो था आजात शत्रु ये अपने पिता को मार दिया था, मतलब पिता की हत्या करके मगध साम्राज्य का शासक बना था, ठीक है। अब बिंबिसार जो था वो बिंबिसार क्या था? हर्यक वंश का संस्थापक था, ठीक है। और फिर बिंबिसार को मारकर आजात शत्रु गद्दी पर बैठा था, तो इसीलिए हर्यक वंश को और आजात शत्रु को दोनों को क्या कहा जाता है? प्रीतिहंता कहा जाता है। यह भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रीतिहंता किसको कहा जाता है, तो आजात शत्रु को कहा जाता है, क्योंकि वो अपने पिता को मारकर गद्दी पर बैठा था। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में पासपोर्ट विभाग के अध्यक्ष को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुद्रा अध्यक्ष, ठीक है। अगर हम बात कौटिल्य की करते हैं तो कौटिल्य अपने बुक अर्थशास्त्र में, जो कि राजनीतिक से रिलेटेड बुक है, उस बुक में वो अधिकारियों अठारह अधिकारियों का वर्णन किए थे, ठीक है, जिसमें कि एक था पासपोर्ट विभाग का अध्यक्ष, उसको बोला जाता है मुद्रा अध्यक्ष। अब अगर हम नवाध्यक्ष की बात करते हैं तो जो जहाज रानी विभाग का अध्यक्ष होता था उसको नवाध्यक्ष बोला जाता था। क्लियर है। अगर हम बात अंतपाल की करते हैं तो सीमावर्ती दुर्ग का जो रक्षा होता था, मतलब सीमा पे दुर्ग का मतलब जो बहुत बड़े बड़े दीवार या किला बना दिया जाता था सीमा को रक्षा करने के लिए, तो उसका जो अध्यक्ष होता था उसको अंतपाल बोला जाता था। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है जेजा जेजाक भुक्ति के चंदेल वंश की स्थापना। जेजाक भुक्ति का मतलब सिंपल सा याद रखिएगा, बुंदेलखंड, ठीक है, क्या? बुंदेलखंड के चंदेल वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी नन्नुक ने। और नन्नुक ने कब की थी? आठ सौ इकतीस ईस्वी में। क्लियर है? ठीक है। ये जो जेजाक भुक्ति है ये बुंदेलखंड को ही जेजाक भुक्ति के नाम से जाना जाता है। अगर हम बात कर लेते हैं चंदेल वंश की, तो चंदेल वंश की राजधानी कहाँ थी? चंदेल वंश की प्रारंभिक राजधानी की अगर हम बात करते हैं तो प्रारंभिक राजधानी थी कालिंजर, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, महोबा। अब बाद में फिर इसकी राजधानी कहाँ स्थानांतरित कर दी गई थी? बाद में इसकी राजधानी स्थानांतरित कर दी गई थी खजुराहो में।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि बाणभट्ट ने हर्षचरित्र में रेशम के बने कपड़े के लिए क्या शब्दों का उल्लेख किया था, मतलब कौन कौन से शब्द प्रयोग किए थे। तो लाला तुंज भी किया था, चिनांसुक भी किया था और अंशुक भी किया था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयुक्त सभी। क्लियर है? आइए एक चीज और याद रखिएगा, अगर रेशम की बात कर लेते हैं तो एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि रेशम मार्ग का संबंध किससे है। तो अगर हम रेशम मार्ग की बात करते हैं तो रेशम मार्ग का संबंध जो है वो कुषाण वंश से है। किससे है? कुषाण वंश से है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है हून वंश का संस्थापक कौन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी तोरमन। और इस वंश का राजधानी कहाँ था? इस साम्राज्य की राजधानी थी सियालकोट में। नाम याद रखिएगा, सियालकोट में। और जितने भी हुन वंश के राजा थे वो सब क्या थे? शिव के उपासक थे। ठीक है, जनरली सब क्या थे? शिव के उपासक थे। क्लियर है? चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है उपनिषदों की संख्या कितनी है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी 108। देखिए उपनिषदों से एक चीज याद रखिएगा, कभी-कभी ये पूछा जाता है कि हिंदू साहित्य का दर्शन किसको कहा जाता है, तो हिंदू साहित्य का दर्शन भी उपनिषदों को ही कहा जाता है, मतलब हिंदू साहित्य का फिलॉसफी। क्लियर है ये चीज? देखिए अब बात करते हैं कि उपनिषद है क्या। उपनिषद में देखिए जनरली हमें ये चीज बताया जाता है, ये चीज सिखाया जाता है कि आत्मा क्या है, आत्मा का अस्तित्व क्या है, मरने के बाद मनुष्य का होता क्या है, ये सारे चीजें बातों की जो चर्चा मिलती है वो हमें कहाँ मिलती है? उपनिषदों से मिलती है। क्लियर है? अगर हम बात यहीं पर कर लेते हैं उपनिषद की और, तो उपनिषदों को एक और चीज याद रखिएगा कि इसे वेदों का सार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेदों का सार कहा जाता है। और अगर पूछ लिया जाए कि उपनिषदों की को क्या कहा जाता है, तो वेदों का सार। और उपनिषदों का सार किसको कहा जाता है? तो उपनिषदों का सार कहा जाता है किसको? भगवत गीता को। ठीक है, भगवत गीता को उपनिषदों का सार कहा जाता है। क्लियर है? अगर हम पुराणों की संख्या कह रहे हैं तो पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह है। क्लियर हो गया होगा ये चीज। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि ऋग्वेदी देवती दे, देवी देवता में अरण्यानी किससे संबंधित थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जंगल की देवती देवी देवताओं को हम लोग क्या बोलते थे? अरण्यानी बोलते थे। अगर हम बात करते हैं पशुओं की देवता को, तो पशुओं को देवता को क्या बोला जाता था? पूषण देवता बोला जाता था। ठीक है, ऋग्वेद में पशुओं को देवता को पूषण देवता बोला जाता था। और आंधी तूफान के देवता कौन थे? आंधी तूफान के देवता थे इंद्र। और याद रखिएगा कि ऋग्वेद में सबसे ज्यादा महत्व इंद्र का ही था। ठीक है, इंद्र को ही सब सबसे प्रमुख देवता माना जाता था। मतलब सिंपल सा आप कह सकते हैं कि ऋग्वेद में इंद्र को देवताओं का भी राजा बोला जाता था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि प्राचीन भारत के अनुसार काम का अर्थ क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी संभोग। प्राचीन भारत में संभोग को ही हम लोग क्या बोलते हैं? काम बोलते थे। ठीक है, देखिए अगर हम बात करते हैं कि काम, तो काम का सिंपल सा मतलब प्राचीन भारत में होता था संतान की प्राप्ति, मतलब संतान प्राप्ति को ही हम लोग क्या बोलते थे? संभोग या फिर रागात्मक प्रवृत्ति बोलते थे। क्लियर है? देखिए आपने एक चीज सुना होगा कि कामयते इति कामा, कामयते इति कामा का मतलब ही था कि विषय और इंद्रियों के संपर्क से उत्पन्न होने वाले मानसिक आनंद को ही हम लोग क्या कहते थे? कामभोग कहते थे या फिर काम कहते हैं। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fourteen. Question number fourteen क्या कह रहा है कि तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ का प्रतीक क्या था? तो ये अभी हम लोग जस्ट पीछे वाले क्वेश्चन में डिस्कस किए थे कि तेईसवें जो तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, उनका जो प्रतीक चिन्ह था वो था सर्पफन। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं कुछ और, देखिए तीन चार याद रखना ज्यादा जरूरी है आप लोगों के लिए। अगर हम पहले की बात करें, सबसे पहले जो तीर्थंकर थे उनका नाम था ऋषभदेव, ठीक है, और इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो था सांड। जो दूसरे थे उनका नाम था अजीतनाथ और इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो था हाथी। ठीक है, फिर याद रखिएगा जो बाईसवें थे जिनका नाम है क्या? अरिष्ट नेमी। बाईसवें तीर्थंकर का नाम था अरिष्ट नेमी और इनका था क्या? शंख। फिर उसके बाद याद रखिएगा तेईसवें जो कि ये पार्श्वनाथ थे, इनका था सर्प। और एक लास्ट याद रखिएगा चौबीसवें जो कि थे महावीर, उनका था सिंह। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अकबर के दरबार का नवरत्न अब्दुल रहीम खान खाना किसका पुत्र था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो था बैरम खान। बैरम खान का पुत्र था। बैरम खान से आप लोगों को पता ही होगा कि बैरम खान जो था वो क्या था, अकबर का संरक्षक के रूप में भी कार्य किया था। अगर हम बात देखिए अकबर की करते हैं तो अकबर कब से कब, 1556 से लेकर 1605 ईस्वी तक राज्य किया है। ठीक है, जिसमें 1556 से लेके 1560 तक ये जो बैरम खान था वो अकबर का संरक्षक के रूप में कार्य किया था। और इसी बैरम खान का बेटा था अब्दुल रहीम खान खाना, जिसको नवरत्न में रखा गया था अकबर के दरबार में। देखिए अकबर के दरबार की अगर हम बात करते हैं तो आपको नौ रत्न जो भी थे उन सबको क्या करना होगा, आपको नाम याद रखना होगा। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है क्या कि ऑप्शन तीन चार दिया हुआ रहेगा और बोलेगा इसमें से कौन नहीं थे अकबर के नौ रत्न में। तो याद रखिएगा, मैं एक बार रिकॉल कर देता हूं उन लोगों का नाम। पहला नाम याद रखिएगा अब्दुल फजल, दूसरा फैजी, तीसरा तानसेन, चौथा बीरबल, पांचवा टोडरमल, छठा राजा मानसिंह, सातवां अब्दुल रहीम खान खाजा जिसकी बात हो रही है अभी, आठवां फकीर अजुद्दीन और नौवां मुल्ला दो प्याजा। यही नौ लोग थे जो अकबर के नौ रत्न कहा जाता था। अब्दुल रहीम खान खाजा से एक और चीज याद रखिएगा कि अकबर ने अब्दुल रहीम खान खाजा को मीर अर्ज के पद पर नियुक्त किया था। किस पद पर? मीर अर्ज के पद पर नियुक्त किया था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन।
क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि किस शासक को शाह ए बेखबर के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा शाह आलम प्रथम। शाह आलम प्रथम को और किस नाम से जाना जाता है? बहादुर शाह प्रथम के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, बहादुर नाम शाह प्रथम के साथ साथ एक और नाम इसका याद रखिएगा, मुअज्जम प्रथम। क्या? मुअज्जम प्रथम के भी नाम से जाना जाता है। ठीक है, और ये था कौन? औरंगजेब का सबसे बड़ा बेटा था शाह आलम प्रथम। ठीक है, इसके संदर्भ में मतलब शाह आलम प्रथम के संदर्भ में एक इतिहासकार थे खफी खां। क्या नाम था उनका? खफी खां। वो इतिहासकार इस शाह आलम प्रथम के बारे में ये कहते थे कि राजकीय कार्यों का यह इतना लापरवाह था कि लोग इसको शाह बेखबर कहने लगे थे। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक में रजत नहीं होता है? रजत का मतलब होता है सिल्वर, यानी जिसको हम लोग बोलते हैं एजी। क्लियर है? अगर हम बात कर लेते हैं हॉर्न सिल्वर की, पहले ऑप्शन की, अगर हम बात करते हैं हॉर्न सिल्वर की, तो हॉर्न सिल्वर किसको बोला जाता है? हॉर्न सिल्वर बोला जाता है सिल्वर क्लोराइड को, जो कि होता है AgCl। तो इसमें तो Ag प्रेजेंट ही है, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। दूसरी है रूबी सिल्वर। रूबी सिल्वर किसको बोला जाता है? रूबी सिल्वर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है three A G two S B two S three. इसमें भी Ag आ गया, यानी सिल्वर आ गया, यानी रूबी सिल्वर भी नहीं होगा। अगर हम बात कर लेते हैं जर्मन सिल्वर की, तो जर्मन सिल्वर ही जो होगा इसका सही आंसर होगा option number B, German silver. क्यों? क्योंकि जर्मन सिल्वर जो होता है उसमें क्या होता है, सिक्सटी परसेंट होता है तांबा, बीस परसेंट होता है जस्ता और बीस परसेंट होता है निकल। इसमें कोई रजत होता ही नहीं है। लूनर कास्टिक की अगर बात करते हैं तो लूनर कास्टिक होता है A G N O three, ठीक है, तो इसमें भी ए जी टर्म आ गया, तो जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी जर्मन सिल्वर। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र का संचालन कौन कंपनी कर रही है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, भाबनी। भाबनी का पूरा नाम क्या है पहले ये समझ लीजिए। भाबनी का पूरा नाम है भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड। ठीक है, भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड है भाबनी का पूरा नाम। ठीक है, भाबनी के अगर मुख्यालय की बात करते हैं तो भाबनी का मुख्यालय है तमिलनाडु में। ठीक है, या अभी अगर बात हम कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र की बात करते हैं तो ये कर्नाटक राज्य में है। कहाँ है? कर्नाटक राज्य में। और कौन सी नदी पर? काली नदी के किनारे, काली नदी के किनारे निर्मित है ये। ठीक है, और ऑप्शंस की बात अगर हम कर लेते हैं, एनपीसीआईएल की बात करते हैं तो एनपीसीआईएल होता है nuclear power corporation of India, जिसका स्थापना उन्नीस सौ सतासी में किया गया था। एनपीसीएल की बात करते हैं तो देखिए एनपीसीएल का न्यूक्लियर से कोई रिलेशन नहीं है। एनपीसीएल होता है national payment corporation of India, या फिर एक और होता है नोएडा पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं question number two nineteen. Question number nineteen है शंक्वाकार मतलब कोन के फॉर्म में, शंकु के फॉर्म में शंक्वाकार ठोस के गुरुत्व केंद्र की स्थिति कहाँ होती है? देखिए गुरुत्व केंद्र की स्थिति का सिंपल सा मतलब क्या होता है कि एक ऐसा केंद्र जहां वस्तु का कुल द्रव्यमान केंद्रित हो, उसी को द्रव्यमान केंद्र कहा जाता है। तो इसका जो गुरुत्व केंद्र की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो गुरुत्व केंद्र होता है वो एच बाई फोर होता है। एच बाई फोर यानी वन बाई फोर, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी शंकु के अक्ष के आधार से वन बाई फोर ऊंचाई की दूरी पर। क्लियर है? देखिए कुछ पदार्थों का और गुरुत्व केंद्र आपको याद रखना होगा क्योंकि हो सकता है आपके एग्जाम में कुछ और पूछ लिया जाए, तो याद रखिएगा। अगर हम बात बेलन की करते हैं तो बेलन का याद रखिएगा एच बाई टू यानी कि वन बाई टू। अगर हम बात अर्धगोला की करते हैं तो अर्धगोला का याद रखिएगा three R, three R by eight, ठीक है। एक और याद रखिएगा पिरामिड का, पिरामिड का याद रखिएगा एच बाई फोर। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number twenty. Question number twenty कह रहा है कि हाइड्रोलिक लिफ्ट किस सिद्धांत पर आधारित है। तो हाइड्रोलिक वर्ड जुड़ा हुआ रहेगा, जैसे hydraulic lift, hydraulic brake, hydraulic press, तो सबका आंसर हो जाएगा पास्कल का सिद्धांत। ठीक है, पास्कल का सिद्धांत इसका हो जाएगा सही आंसर। अब बात करते हैं कि पास्कल का सिद्धांत आखिर कहता क्या है। पास्कल का सिद्धांत देखिए क्या कहता है कि जब गुरुत्व, जब ग्रेविटी नेग्लिजिबल हो जाए, मतलब जो गुरुत्व बल है वो नगण्य हो जाए, जब गुरुत्व नगण्य हो तब पात्र में रखे तरल के किसी एक बिंदु पर दाब में परिवर्तन करने पर परिवर्तित दाब द्रव के सभी बिंदुओं तथा पात्र की दीवारों पर समान रूप से संचारित होता है और इसमें दाब संचरण में कोई हानि नहीं होती है। यही कहता है पास्कल का सिद्धांत। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number twenty one. Question number twenty one कह रहा है कि जब कोई वस्तु किसी द्रव में डुबाई जाती है तो उस पर कितने बल कार्य करते हैं। देखिए जब कोई वस्तु किसी द्रव में डुबाई जाती है तो उस पर दो तरह के बल कार्य करते हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब हो आखिर दो बल कौन कौन से काम करते हैं। पहला बल उस पहला जो बल होगा वो उसके भार के कारण उसको नीचे ढकेलेगा, मतलब डुबाएगा, और दूसरा क्या होगा, द्रव का उत्पेच या उत्प्लावन बल जिसको हम लोग कहते हैं वो ऊपर की डायरेक्शन में लगेगा। आपने एक पढ़ा भी होगा न्यूटन के थर्ड लॉ में कि जितना एक्शन होता है उतना ही रिएक्शन होता है, तो ये जितना लगाता है ये जितना होगा। देखिए एक चीज़ ये याद रखिएगा कि जब ये जो भार बल है, ठीक है, उत्पेच बल से अधिक हो जाएगा तब वस्तु डूब जाएगा। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कब डूब जाएगा, तो जब भार बल होगा जो उत्पेच बल से अधिक हो जाएगा तो वस्तु द्रव में डूब जाएगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है कि एक ही पदार्थ के विभिन्न अणुओं के मध्य लगने वाले अंतराण्विक आकर्षण बल को क्या कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ससंजक बल। ससंजक बल यानी इंग्लिश में इसको बोलेंगे कोहेसिव फोर्स। ठीक है, देखिए दो होता है, एक होता है कोहेसिव, एक होता है एडहेसिव।
कोहेसिव होगा ससंजक, एडहेसिव होगा असंजक बल। ठीक है, कोहेसिव जो होगा वो एक ही पदार्थ के विभिन्न अणुओं के मध्य लगेगा, और ये जो एडहेसिव होगा असंजक बल होगा, ये दो विभिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच लगेगा। तो जब भिन्न भिन्न पदार्थ दिया रहे तो असंजक बल हो जाएगा एडहेसिव फोर्स, और जब एक ही पदार्थ दिया हुआ रहे तो ससंजक बल हो जाएगा कोहेसिव फोर्स। कोहेसिव फोर्स की अगर एग्जाम्पल की बात करते हैं तो कोहेसिव फोर्स की एग्जाम्पल से याद रखिएगा कि इसी के कारण ही पारा के जो अणु होते हैं वो आसानी से बूंद के रूप में पाया जाता है। ठीक है, अगर हम असंजक बल की बात करते हैं तो जो पेन के द्वारा हम लोग व्हाइट बोर्ड पर लिखते हैं वो असंजक बल का ही एक उदाहरण है। क्लियर है। पृष्ठ तनाव की अगर बात करते हैं तो पृष्ठ तनाव से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, और न जाने कितना बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती है, तो उसका जो सही आंसर है वो है पृष्ठ तनाव। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 का है मिलान करने के लिए। एक साइड कुछ भौतिक राशियां यानी फिजिकल क्वांटिटी दी हुई है और दूसरे साइड उसका उसका एसआई यूनिट यानी एसआई मात्रक दिया हुआ है। अगर हम बल की बात करते हैं तो बल का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है न्यूटन। अगर हम संवेग की बात करते हैं तो संवेग का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। और अगर प्रतिबल की बात करते हैं तो प्रतिबल का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है newton metre square, newton per metre square. Clear है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है कि निम्नलिखित अधातुओं में से कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सिलेनियम। सिलेनियम जो है वो विद्युत का मंद चालक नहीं है, बल्कि सिलेनियम विद्युत का एक अच्छा सुचालक है। अगर हम बात ब्रोमीन की कर लेते हैं तो ब्रोमीन से याद रखिएगा कि ब्रोमीन एकलौता द्रव अधातु है और यह बिंदु का मंद चालक है। फास्फोरस और सल्फर की अगर बात करते हैं तो फास्फोरस और सल्फर भी क्या है, विद्युत का एक मंद चालक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B selenium. Clear है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 भी मिलान करने के लिए कह रहा है। मिलान देखिए इसका होगा, एक बीमीय गति की बात करते हैं तो ये हो जाएगा सड़क पर दौड़ती कार। द्विबीमीय गति की बात करते हैं तब हो जाएगा सूर्य का चक्कर लगाता हुआ ग्रह, और त्रिविमीय गति की बात करते हैं तो आकाश में उड़ता हुआ पक्षी, ये इसका हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है कि यदि किसी पिंड का प्रारंभिक वेग 5 मीटर पर सेकंड हो और उसमें उत्पन्न त्वरण 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो तो 20वें सेकंड में वो पिंड कितनी दूरी तय करेगा। देखिए ये जो 5 मीटर पर सेकंड है ये इनिशियल वेलोसिटी दिया हुआ है, 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो दिया हुआ है वो एक्सेलरेशन दिया हुआ है, और 20 सेकंड जो है वो आपका टाइम दिया हुआ है। तो आप एक फार्मूला पढ़े होंगे, एस बराबर u plus one A by T two N minus one.
अब इस यू के जगह पे इनिशियल वेलोसिटी रख दीजिए पाँच मीटर पर सेकंड, ए एक्सेलरेशन है यहाँ पे रख दीजिए ये फोर जो दिया हुआ है, और एन दिया हुआ है ट्वेंटी सेकंड, तो टू एन कीजिएगा तो फोर्टी हो जाएगा, ठीक है। Two into twenty minus one कीजिएगा, two into twenty minus one, तो इसको फिर सॉल्व कर लीजिएगा तो आंसर आ जाएगा आपका जाके फोर्टी थ्री। क्लियर है। चलिए अब अगला क्वेश्चन की बात करते हैं कि चूसक तना का उदाहरण है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आलू जो है वो चूसक तना का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है संयुक्त पुष्करम का, पुष्करम का उदाहरण क्या है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अंगूर जो है वो संयुक्त पुष्करम का उदाहरण है। अंगूर से एक और चीज याद रखिएगा कि अनु का, अंगूर का जो वनस्पतिक नाम होता है वो होता है बिटिस बिनोफेरा, बिनीफेरा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है पीली चाय रोग किसकी कमी से होता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सल्फर की कमी से होता है। देखिए पीली चाय रोग जो होता है वो मेनली इसमें क्या होता है कि पत्तियां पीली पड़ जाती है और सूख जाती है और फिर वो टूट के गिर जाता है, तो ये किसके कारण होता है, सल्फर के कारण होता है। क्लियर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सेब का कौन सा भाग हम लोग खाते हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी मांसल पुष्पासन भाग जो है हम लोग खाते हैं। देखिए फल को दो भागों में बांटा गया है, एक होता है सत्य फल, एक होता है असत्य फल। आप लोग बायो में पढ़े होंगे ये चीज, ठीक है। तो सत्य फल और असत्य फल से क्या तात्पर्य है ये समझ लीजिए। सेब की अगर हम बात करते हैं तो सेब तो एक असत्य फल है, क्यों? क्योंकि इसका निर्माण जो होता है पुष्पासन से होता है। तो याद रखिएगा कि जिसका निर्माण जो होगा पुष्पासन से होगा वो असत्य फल है, और जिसका निर्माण अंडाशय से होगा, मतलब अंडाशय से परिपक्व फल को हम लोग सत्य फल कहेंगे, और जिसका निर्माण अंडाशय से नहीं होगा उसको असत्य फल कहेंगे। क्लियर है। तो सेब जो है वो असत्य फल है और इसका कौन सा भाग हम लोग खाते हैं, मांसल पुष्पासन खाते हैं। अगर हम सेब की वैज्ञानिक नाम की बात करते हैं तो सेब का जो वैज्ञानिक नाम है वो है मेलस डोमसिटका। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है रजोदर्शन का औसत समय कितने दिनों का होता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी ट्वेंटी एट डेज। देखिए रजोदर्शन होता क्या है, महिलाओं में जो हर महीने होने वाले प्रजनन चक्र है, मतलब मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होता है, उसी को हम लोग रजोदर्शन कहते हैं। और इस चक्र के दौरान रजोधर्म की क्रिया, मतलब मेंस्ट्रुएशन साइकिल की जो क्रिया होती है वो चार से सात दिनों के लिए होती है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि शिशुओं के जन्म दर को नियंत्रित करने हेतु इनमें से कौन सी विधि उपयोग नहीं की जा सकती है, तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D, colostrum. Colostrum विधि का उपयोग हम लोग शिशु के जन्म दर को नियंत्रित करने के लिए नहीं करते हैं। कैलोस्ट्रम की अगर हम बात करते हैं तो कैलोस्ट्रम होता क्या है, कैलोस्ट्रम क्या होता है कि कैलोस्ट्रम पहला दूध होता है जो किसी भी माँ के द्वारा अपने बच्चे को पिलाया जाता है। प्रजनन के जस्ट बाद माँ के द्वारा बच्चे को पिलाया जाने वाला जो दूध होता है उसी को कैलोस्ट्रम कहते हैं। क्लियर है।
अगर हम बात फेमिडोन की करते हैं तो फेमिडोन को महिलाओं को कॉन्डोम कहा जाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि इनमें से किसका दांत एक्रोडोंट प्रकार का होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जो सांप का दांत होता है वो एक्रोडोंट प्रकार का होता है। अब बात कर लेते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि यकृत के बिल्कुल नीचे छोटी पेशीय थैलीनुमा संरचना होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पित्ताशय। उसे हम लोग क्या कहते हैं? पित्ताशय कहते हैं। अगर हम लोग आमाशय की बात करते हैं तो आमाशय एक थैलीनुमा अंग है जिसमें गैस्ट्रिक ग्रंथियां होती हैं। क्लियर है? अगर हम अग्नाशय की बात करते हैं तो अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगर शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि की बात किया जाए तब हो जाएगा यकृत। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty five. Question number thirty five है, ऊतकों में ऑक्सीजन की कमी से क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है हाइपोपॉक्सिया, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अगर हम बात नेक्रोसिस की करते हैं तो नेक्रोसिस क्या होता है? नेक्रोसिस मतलब शरीर के किसी भी भाग में कोशिकाओं या ऊतकों की मृत्यु होना ही क्या कहलाता है? नेक्रोसिस कहलाता है। ठीक है, अगर हम बात एटिलॉक्टिसिस की करते हैं तो ये फेफड़े का एक आंशिक या कुल पतन होता है जो एल्वियोली के अपस्फीति के बाद उत्पन्न होता है। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। प्लाज्मा का इनमें से कौन सा कार्य नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, श्वसन क्रिया में सहायता नहीं करता है प्लाज्मा। अगर हम प्लाज्मा को करते हैं तो प्लाज्मा है क्या? प्लाज्मा पदार्थ की एक चौथी अवस्था जिसको माना गया है, सॉलिड लिक्विड गैस के बाद हम लोग बोलते हैं कि प्लाज्मा होता है। ठीक है, प्लाज्मा जो होता है वो रक्त का अजीवित तरल भाग होता है। रक्त का लगभग साठ परसेंट भाग जो होता है वो प्लाज्मा होता है। अब कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लाज्मा का सबसे प्रमुख भाग क्या है, तो प्लाज्मा में सबसे ज़्यादा जो प्रमुख भाग होता है वो होता है पानी यानी वाटर। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है कि हृदय जब धड़कना बंद कर देता है तो उसे क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, पुनः हृदो हदोध कहते हैं। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty eight. Thirty eight कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट कह रहा है द्रव अनुपाती क्रिया का नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उपयुक्त दोनों, मतलब सीएम गुलबर्ग और पीटर बागे दोनों मिलके इस द्रव अनुपाती क्रिया का नियम को प्रतिपादित किया था। अब अगर बात कर लेते हैं कि द्रव अनुपातिक क्रिया है क्या, तो द्रव अनुपातिक क्रिया का नियम यह कहता है कि स्थिर ताप पर किसी पदार्थ की क्रिया करने की दर उसके सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती होता है तथा रासायनिक अभिक्रिया की दर उसमें उपस्थित अभिकारकों की सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है। क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, कोलाइडी कणों के लगातार टेढ़ी मेढ़ी गति करना क्या कहलाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ब्राउनी गति कहलाएगा। ब्राउनी गति की अगर हम बात करते हैं तो ब्राउनी गति में अणुओं की जो गति होती है वो ग्रेविटी के अगेंस्ट होगी, मतलब गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कह रहा है कि इनमें से सबसे कम पीएच मान क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी बैटरी एसिड। ठीक है, बैटरी एसिड का जो पीएच मान होगा वो 1.02 के आसपास होता है। ठीक है, जठर अम्ल की बात करते हैं तो इसका पीएच मान 1.2 से लेकर 1.4 के आसपास होता है। अगर सिरका की बात करते हैं तो सिरका का पीएच मान लगभग 2.4 का होता है। टमाटर के रस का अगर बात करते हैं तो इसका जो पीएच मान होता है वो 4.1 से लेकर 4.4 के आसपास होता है। अगर हम बात पीएच मान की करते हैं तो पीएच स्केल की खोज किसने की थी? सोरेनसन ने किया था। पीएच स्केल पे 14 होता है, जीरो से लेके, ठीक है, जीरो से लेके जो सात तक होता है, ठीक है, मतलब सात से कम मान अम्लीयता का गुण दर्शाता है, सात से चौदह तक का जो मान होता है वो उदासीनता का गुण दर्शाता है, और सात जो होता है वो क्या, सात जो होता है वो उदासीनता का गुण दर्शाता है, और सात से लेके चौदह तक जो होगा वो क्षारीय गुण दर्शाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटेशियम ब्रोमाइड का इनमें से किसमें उपयोग होता है? तो पोटेशियम ब्रोमाइड यानी किस, क्या बोलते हैं, के बी आर. तो पोटेशियम ब्रोमाइड का यूज होता है फोटोग्राफी में। साथ ही साथ याद रखिएगा कि सिल्वर ब्रोमाइड का भी यूज फोटोग्राफी में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 22 कैरेट सोना में कितना भाग कॉपर मिला हुआ होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी दो भाग कॉपर मिला हुआ होता है। ठीक है, एक और चीज सोना से याद रखिएगा, आयरन पायराइट। क्या नाम याद रखिएगा? Iron pyrite. आयरन पायराइट को क्या बोला जाता है? झूठा सोना भी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, ब्रास में नहीं होता है। तो ब्रास यानी पीतल, पीतल में क्या क्या होता है? पीतल में अगर कॉपर होता है, ठीक है, जिंक होता है, लेकिन टीन नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, क्योंकि पीतल जो होता है वो तांबा और जस्ता का मिश्र धातु ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि मिट्टी के तेल में रखा जाने वाला तत्व कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सोडियम। क्यों? क्योंकि सोडियम जो है वो सक्रिय धातु है और इसको अगर वायु में हम लोग खुला रख देंगे तो ये आग पकड़ ले सकता है। ठीक है, क्योंकि ये वायु में जो उपस्थित ऑक्सीजन होता है उससे क्रिया करके ये क्या बना लेता है? सोडियम ऑक्साइड बना लेता है। अगर हम बात सोडियम की करते हैं तो सोडियम का एटॉमिक नंबर है इलेवन। ठीक है, और इससे एक और चीज़ याद रखिएगा कि सोडियम इतना मुलायम होता है कि इसको हम लोग नॉर्मल चाकू से भी काट सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है question number forty five. Question number forty five कह रहा है कि नाइट्रोजन के लिए संयोजकता का मान क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी माइनस थ्री से लेके प्लस फाइव तक होता है। अगर हम एक की बात करते हैं तो एक से याद रखिएगा कि क्लोरीन का जो संयोजकता होता है वो एक होता है, और दो याद रखिएगा ऑक्सीजन का संयोजकता जो होता है वो दो होता है। अब बात करते हैं कि संयोजकता होता क्या है। तो संयोजकता एक ऐसी संख्या है जो कि प्रदर्शित करती है कि जब कोई परमाणु कितने इलेक्ट्रॉन प्राप्त करता है या खोता है या फिर वो साझा कर लेता है, जब वो अपने ही तत्व के परमाणु से या किसी अन्य तत्व के परमाणु से बंधन बनाता है, उसी को संयोजकता कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty six. Question number forty six कह रहा है कि इनमें से किसका सबसे अधिक परमाणु क्रमांक है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी यानी पीबी। ठीक है, पीबी यानी लीड, और लीड का एटॉमिक नंबर होता है 82। अगर एसआई की बात करते हैं तो ये हो जाएगा सिलिकॉन, और सिलिकॉन का होता है 14, जी होता है जर्मेनियम, इसका होता है 32, एसएन होता है टीन और टीन का होता है 50। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी पीबी। क्लियर है? देखिए कोई भी आप एग्जाम देने जाइएगा तो आपको पीरियोडिक टेबल से एक दो क्वेश्चन जरूर देखने के लिए मिल जाएगा एग्जाम में, तो पीरियोडिक टेबल एक बार अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty seven. Question number forty seven कह रहा है गैल्वेनी सेल किस अभिक्रिया द्वारा उत्पन्न रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रेडॉक्स अभिक्रिया के द्वारा ये उसको विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। अगर हम बात करते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया की, तो रेडॉक्स अभिक्रिया एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से होकर कौन एनएच गुजरती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एनएच सेवन। अब एनएच सेवन का नाम बदलकर कर दिया गया है एनएच फोर्टी फोर। क्लियर है, एनएच फोर्टी फोर। अगर हम बात एनएच सेवन की करते हैं तो एनएच सेवन था two three six nine kilometre और ये वाराणसी से कन्याकुमारी था। अब अब उसको कर दिया गया एनएच चौवालीस जो कि है अड़तीस सौ छः किलोमीटर, और इसको अब श्रीनगर से कन्याकुमारी तक कर दिया गया है। ठीक है, और ये भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग भी है एनएच चौवालीस। क्लियर है? चलिए अब है अगला क्वेश्चन कि इनमें से कौन परमवीर चक्र विजेता नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D air chief marshal B S Dhanoa. जो हमारे भूतपूर्व एयर चीफ मार्शल थे बी एस धनोआ, वो परमवीर चक्र विजेता नहीं है। अगर हम ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव की बात करते हैं तो इसको इनको उन्नीस सौ निन्यानवे के कारगिल युद्ध में सहायक वीरता के प्रदर्शन के लिए परमवीर चक्र से नवाजा गया था। अगर हम होशियार सिंह की बात करते हैं तो होशियार सिंह को उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में परमवीर चक्र दिया गया था। अगर हम लॉस नायक करम सिंह की बात करते हैं तो इनको 1948 में परमवीर चक्र प्रदान किया गया था। लॉस नायक करम सिंह के बारे में एक और चीज़ याद रखिएगा कि इनको प्रथम जीवित आदमी ऐसे हैं जिनको परमवीर चक्र मिला है। इनसे पहले जितना को भी परमवीर चक्र मिला था उनको मरणोपरांत मिला था। ये प्रथम जीवित व्यक्ति ऐसे हैं जिनको कि जीवित रहते भर में परमवीर चक्र से नवाजा गया है। ठीक है, अगर ऐसे हम बात करते हैं कि प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन है, तब उनका नाम है मेजर सोमनाथ शर्मा। क्या नाम है? मेजर सोमनाथ शर्मा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि इनमें से कौन भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त नहीं रहे हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी रंजन गोगोई। रंजन गोगोई जो है वो हमारे कभी भी मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं रहे हैं। और ये अगर सुकुमार सेन, टी एस सेन और सुनील अरोड़ा की बात करते हैं तो ये सब चुनाव आयुक्त रह चुके हैं। अगर हम सुनील अरोड़ा की बात करते हैं तो ये तो अभी वर्तमान में ही है, और ये कौन से नंबर वाले हैं? तो तेईसवें नंबर वाले चुनाव आयुक्त हैं, निर्वाचन आयुक्त जिनको बोला जाता है। देखिए अगर निर्वाचन आयुक्त की बात करते हैं तो ये कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 324 के तहत निर्वाचन आयोग का प्रावधान है, जो कि तीन सदस्यीय है। तो अभी तो हो गए एक सुनील अरोड़ा, दो और नाम याद रखिएगा, एक का नाम है सुशील चंद्रा और एक का है अशोक लवासा। ये तीनों निर्वाचन आयोग में है। क्लियर है? अगर हम रंजन गोगोई की बात कर लेते हैं तो रंजन गोगोई भारत के उच्चतम न्यायालय के छियालीसवां मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुके हैं। ठीक है, चलिए, और ये सुकुमार सेन तो सब भली भांति परिचित ही होंगे कि यह भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, पूरे देश में प्रति व्यक्ति मछली की उपलब्धता सर्वाधिक किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो इसका सही आंसर होगा जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लक्षद्वीप में है। अगर हम मछली उत्पादन की बात करते हैं तो भारत विश्व में दूसरे नंबर में है मछली उत्पादन में, और भारत में सर्वाधिक मछली का उत्पादन कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में होता है। लेकिन प्रति व्यक्ति मछली की उपलब्धता कहेगा तो आंसर हो जाएगा लक्षद्वीप। और पूरे भारत जो है वो दूसरे नंबर पे है पूरे विश्व में, और पहले नंबर पे है चाइना मछली उत्पादन में। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी वो जहांगीर के समकालीन थे। अगर हम संत तुकाराम की बात करते हैं तो ये सत्रहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध हिंदू कवि थे तथा महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के संत भी थे। एक और चीज याद रखिएगा तुकाराम से कि तुकाराम द्वारा रचित भक्ति कविताओं को क्या कहा जाता था? अभंग कहा जाता था, अभंग कहा जाता था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि किस इतिहास लेखक ने कहा है कि राजनीतिज्ञों की मंशा अपना काम निकालना रहता है? तो ये तो बिल्कुल सही बात, जिसने भी कहा बिल्कुल सही बात कहा है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी जॉन लॉक। इनका नाम क्या था? John Locke.
ठीक है, जॉन लॉक से एक और चीज़ याद रखिएगा, इनके एक बुक है जिसके बारे में कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, उस बुक का नाम है essays concerning human understanding. Essays concerning human understanding एक बुक है जो कि इनके द्वारा लिखा गया है, जॉन लॉक के द्वारा लिखा गया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि ग्रामीण सड़कें संविधान की किस सूची का विषय है? तो ये राज्य सूची का विषय है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं सूचियों की तो संविधान की सातवीं सूची के अंतर्गत तीन तरह की सूचियों का प्रावधान है। पहला है संघ सूची, दूसरा है राज्य सूची और तीसरा है समवर्ती सूची। ठीक है, एक चीज याद रखिएगा, संघ सूची में मूल संविधान में 100 विषय थे, अभी तत्कालीन संतानवे विषय है। राज्य सूची में मूल संविधान में छियासठ विषय था, अभी तत्कालीन में इकसठ विषय है। समवर्ती सूची में मूल संविधान में सैंतालीस विषय था और अभी बावन विषय है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि राष्ट्रीय युवा नीति को कब लागू किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, फरवरी 2014 में इसको लागू किया गया था। और इसको लाया गया था किस स्थान पे? राष्ट्रीय युवा नीति 2003 के स्थान पे इसको लेकर आया गया था। और यह नीति कहता क्या है राष्ट्रीय युवा नीति? राष्ट्रीय युवा नीति यह कहता है कि 15 वर्ष से लेकर 29 वर्ष के व्यक्तियों को युवा के रूप में परिभाषित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कितनी प्रतिशत जनसंख्या 35 वर्ष से कम आयु के लोगों की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, पैंसठ परसेंट जनसंख्या। लेकिन अगर 18 वर्ष से 35 वर्ष की बात करता है तब 31% हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। और 0 से 35 की बात करेगा तब हो जाएगा पैंसठ परसेंट। ठीक है, भारत के बारे में याद रखिएगा कि विश्व का सर्वाधिक युवा जनसंख्या वाला राज्य कौन है? भारत। अब भारत में भी अगर बिहार की बात करते हैं तो बिहार सबसे ज्यादा युवा जनसंख्या वाला राज्य है, भले ही बिहार में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि मेघालय को एक पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 21 जनवरी 1972 को मेघालय को एक पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। मेघालय अलग किससे हुआ था? असम से। मेघालय का जो गठन है वो असम के खासी हिल्स, ठीक है, खासी हिल्स और जैनतिया हिल्स, ठीक है, को असम से अलग करके मेघालय को बनाया गया था। मेघालय का शाब्दिक अर्थ ही होता है बादलों का घर। मेघालय की अगर राजधानी की बात करते हैं तो मेघालय की राजधानी है शिलोंग। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 58, फरक्का बैराज परियोजना का मुख्यालय किस जिला में है? तो फरक्का बैराज का मुख्यालय भी है फरक्का में ही, और फरक्का जो है वो मुर्शिदाबाद जिला में है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं कि फरक्का परियोजना की, तो यह परियोजना जो है वो भारत और बांग्लादेश के बीच अभी विवाद का एक विषय है, समझ लीजिए तो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण किस प्रकार का सार्वजनिक उपक्रम का क्षेत्र है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मिनी रत्न। भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण जो है वो क्या है? मिनी रत्न है। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में की गई थी और इसका जो मुख्यालय है वो राजीव गांधी भवन नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि गगन क्या है? इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बी, जीपीएस आधारित संबंधित मार्ग निर्देशन प्लान प्रणाली है ये गगन। इसको लॉन्च कब किया गया था? 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। और किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? ये इसरो और airport authority of India A A I, ये दोनों का ये ज्वाइंट वेंचर है ये गगन। क्लियर है? गगन को लॉन्च करने वाला भारत चौथा देश बना था, इससे पहले और तीन देश लॉन्च कर चुके थे। गगन प्रणाली की अगर बात करते हैं तो विमानों को जमीन से ऊपर ले जाने या ऊपर से नीचे लाने में ऊंचाई का सटीक आकलन करने के लिए पायलट जो होते हैं वो इस गगन प्रणाली का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पश्चिम मंडल रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी जयपुर। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं तो टोटल 18 जोन है। ठीक है, अभी एक नया जोन बना है जिसका नाम है विशाखापट्टनम, इससे पहले थे 17, विशाखापट्टनम उसका हेडक्वार्टर है। अगर हम बात चेन्नई की कर लेते हैं तो दक्षिणी रेलवे का मुख्यालय है चेन्नई में। अगर गोरखपुर की बात कर लेते हैं तो पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय है गोरखपुर में। अगर हम बात प्रयागराज की कर लेते हैं तो उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय है प्रयागराज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, इसमें से क्रायोजेनिक इंजन में किसका उपयोग नहीं होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, super conducting electron का उपयोग क्रायोजेनिक इंजन में नहीं होता है। क्रायोजेनिक तकनीक का मुख्यतः जो यूज होता है वो रॉकेट में यूज किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि आकाशवाणी का विविध भारती नामक चैनल का शुरुआत कब हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 3 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन, यानी ऑप्शन नंबर ए। देखिए अगर हम विविध भारती की बात करते हैं, सबसे पहले तो आकाशवाणी की बात कर लीजिए। सबसे पहले रेडियो प्रसारण की बात करते हैं तो सबसे पहले रेडियो प्रसारण हुआ था 1927 में। ठीक है, 1927 में रेडियो प्रसारण हुआ था सबसे पहले। उसके बाद 1936 में रेडियो प्रसारण के लिए ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना की गई थी। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 में की गई थी और फिर उन्नीस सौ सत्तावन में ही ऑल इंडिया रेडियो को क्या कहा जाने लगा? आकाशवाणी कहा जाने लगा। क्लियर है? विविध भारती की अगर बात करते हैं तो विविध भारती का स्लोगन क्या है? देश की सुरीली धड़कन। क्लियर है? चलिए फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 15 नवंबर 2000 को। और कौन सा राज्य बना था ये? 28वां राज्य बना था झारखंड।
और किससे अलग हुआ था? बिहार से अलग हुआ था। देखिए उस टाइम तीन राज्य अलग हुए थे। पहला हुआ था एक नवंबर को, एक नवंबर मतलब एक नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ हुआ था, किससे अलग? मध्य प्रदेश से, और ये छब्बीसवां राज्य बना था। फिर नौ नवंबर को अलग हुआ था उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से, ये सत्ताईसवां राज्य बना था। और फिर पंद्रह नवंबर को अलग हुआ झारखंड, जो कि अट्ठाईसवां राज्य बना था। क्लियर है? चलिए, किस राज्य से अलग ही ये होता है ये तो आप लोगों को पता ही होगा कि अनुच्छेद तीन के तहत ही राज्यों के नाम, क्षेत्र और सीमाओं में परिवर्तन करने का अधिकार संसद को प्राप्त है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि ओलंपिक खेलों के पदक विजेता को सरकार प्रति माह कितना पेंशन देती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी बीस हजार। एक चीज याद रखिएगा कि पेंशन तभी देगी जब वो संन्यास ले लेंगे कि हाँ अब हम नहीं खेलेंगे। पेंशन का मतलब ये होता है कि आफ्टर रिटायरमेंट जो मिलता है उसको पेंशन बोला जाता है, ठीक है। तो ओलंपिक गेम्स वाले को मिलता है बीस हज़ार। अगर हम बात एशियन गेम्स की कर लेते हैं तो एशियन गेम्स वाले को मिलता है सोलह हज़ार, और एशियन गेम्स में भी जो सिल्वर और गोल्ड वाले को मिलेगा सोलह हज़ार, और जो ब्रॉन्ज और सिल्वर वाले होंगे उनको मिलेगा चौदह हज़ार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि छुआछूत कानून 1955 के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 17 से संबंधित है। अगर हम बात और अनुच्छेदों की कर लेते हैं तो अनुच्छेद 14 में क्या है? अनुच्छेद 14 में है विधि के समक्ष समता। अनुच्छेद 15 में है क्या कि धर्म, जाति, लिंग, भाषा तथा जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव को निषेध किया जाएगा। और अनुच्छेद 16 क्या है? अनुच्छेद 16 है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। ये देखिए जितना भी अनुच्छेद है, मतलब अगर पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको चाहिए तो आप जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। वहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ पॉलिटी करके एक फोल्डर बना हुआ होगा प्लेलिस्ट में, उसमें पांच वीडियो होंगे। वो पांच वीडियो आप जाके पॉलिटी को देख, पॉलिटी का देख लीजिएगा। उसके बाद आप पॉलिटी में खुद को कंफर्टेबल फील कीजिएगा एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, गंगा का प्रमुख प्रवाह कितने राज्यों से होकर गुजरता है? तो गंगा का जो प्रमुख प्रवाह है वो पांच राज्यों से होकर गुजरता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम पांच राज्यों की बात करते हैं तो एक तो है हमारा बिहार, दूसरा है उत्तर प्रदेश, तीसरा है झारखंड, चौथा है पश्चिम बंगाल, और एक है जहां से वो निकलती है जो है उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड के गौमुखी हिमालय से निकलती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? गंगोत्री बोलते हैं। क्लियर है? गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है चंद्रमा का घूर्णन काल और प्रकीर्णन काल। तो देखिए चंद्रमा की अगर बात करते हैं तो चंद्रमा का घूर्णन काल और प्रकीर्णन काल हो, जो होता है वो आपस में समझ लीजिए कि समान होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सामान्य है। क्यों? क्योंकि वो क्या होता है, 27 दिन और 8 घंटा के बराबर होता है। 27 दिन और 8 घंटा के बराबर होता है। ठीक है, दोनों घूर्णन काल भी और प्रकीर्णन काल भी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिक्रमण अवधि के अनुसार ग्रहों का आरोही क्रम क्या है? तो ग्रहों का आरोही क्रम हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बुध, शुक्र, मंगल और शनि। अगर हम प्रक्रमण की प्रक्रमण की बात करते हैं, जिसको हम लोग परिभ्रमण या फिर हिंदी में इंग्लिश में रिवोल्यूशन कहते हैं, मतलब किसी ग्रह के सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने का गुण ही क्या कहलाता है, रिवोल्यूशन कहलाता है। और किसी ग्रह का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है, घूर्णन कहलाता है, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, रोटेशन बोलते हैं। तो एक होता है रिवोल्यूशन और दूसरा होगा रोटेशन। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है ऑरोरा बोरियालिस की घटना किस मंडल में देखने के लिए मिलती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी आयन मंडल में देखने के लिए मिलती है। आयन मंडल से एक और चीज़ याद रखिएगा कि आयन मंडल से ही रेडियो तरंगी परिवर्तित होकर पृथ्वी की ओर लौटती है, जो संचार प्रौद्योगिकी में हमें मदद करती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरातल पर वायु दाब की कुल कितनी पट्टियां हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी 7 पट्टियां हैं। अगर हम बात करते हैं तो देखिए पृथ्वी तल पर वायुदाब का विकास, वायुदाब का विकास अक्षांशों के समानांतर कटिबंधीय रूप में होता है, इसे वायुदाब पेटी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा चक्रवात भारत से संबंधित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हयान चक्रवात। हयान चक्रवात जो होता है वो मेनली वियतनाम, फिलीपींस आदि क्षेत्र को प्रभावित करने वाला चक्रवात है। क्लियर है? अगर हम बात और तीनों ऑप्शंस की कर लेते हैं तो अगर हम लोग फयान यानी फेनी की बात करते हैं तो यह भारत के उड़ीसा को प्रभावित करने वाला चक्रवात था। अगर हम बात निशा चक्रवात की करते हैं तो ये 2008 में तमिलनाडु में आया था। और अगर हम लोग लैला की बात करते हैं तो लैला जो है वो भारत और श्रीलंका को प्रभावित करने वाला चक्रवात है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, मृदा में भूरे रंग के संस्तरण में C A M G F E व एम एन के अम्लीय लवणों के जमा जमाव की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ग्लेजेशन। ठीक है, क्या कहते हैं? ग्लेजेशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। 74 कह रहा है कि किस आर्थिक क्रिया से जुड़े व्यक्ति को स्वर्ण कामगार कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी पंचम क्रिया है। देखिए मानव व्यवसाय पांच प्रकार के होते ही हैं, प्राथमिक व्यवसाय, द्वितीयक व्यवसाय, तृतीयक व्यवसाय, चतुर्थ व्यवसाय और पंचम व्यवसाय। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पंचम क्रियाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है मक्का के उत्पादन के लिए इनमें से कौन सी भौगोलिक परिस्थितियां अनुकूल नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कम से कम 70 पाला रहित दिन। ठीक है, अगर हम बात मक्का की कर लेते हैं तो मक्का क्या है? खरीफ फसल है। ठीक है, और मक्का लाया क्या गया, किसके द्वारा गया था? मक्का भारत में पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। ठीक है, और मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? यूएसए है। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा मक्का से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन Four into ten to the power seven metre per second के बेस से गतिमान है। इसकी ऊर्जा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ईवी में अगर आप निकालिएगा तो कितना आएगा, इसका अगर ऊर्जा इलेक्ट्रॉन वोल्ट आप निकालिएगा तो four five five zero EV आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन। 77 कह रहा है कि केटू किस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काराकोरम श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है। अगर हम केटू बोलते हैं, केटू को और क्या बोला जाता है? केटू को और बोला जाता है गॉडवन आइंस्टीन। ठीक है, और ये विश्व की सबसे, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी है। केटू की अगर ऊंचाई की बात करते हैं तो 8611 मीटर है। ठीक है, और ये भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। क्लियर है, अब विश्व की ये सबसे दूसरी है। विश्व की अगर तीसरी पूछ दे तो विश्व की तीसरी है कंचनजंगा, जिसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीका महादेश का सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Algeria. Algeria जो है वो अफ्रीका महादेश का सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से। अगर हम अफ्रीका महादेश की बात करते हैं तो ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महादेश है। अल्जीरिया की अगर बात करते हैं तो अल्जीरिया की राजधानी कहाँ है? अल्जीरिया से। ठीक है, सूडान की बात करते हैं तो सूडान की राजधानी है खार्तूम। मिस्र की बात करते हैं तो मिस्र की राजधानी है काहिरा। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पामीर के पठार के पश्चिम दिशा में क्या है? अगर हम बात पामीर के पठार की कर लेते हैं तो पामीर के पठार को क्या बोला जाता है? ये विश्व का सबसे ऊंचा पठार भी है और इसको दुनिया का छत भी कहा जाता है। तो पामीर के पठार के जो पश्चिम दिशा में है तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Hindu Kush जो है वो पामीर के पठार के पश्चिम दिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि उत्तर अमेरिका की गहनतम बिंदु समुद्र तल से कौन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डेथ वैली, यानी option number B. Death Valley की गहराई कितनी है? 86 मीटर। ठीक है, उत्तरी अमेरिका की अगर बात करते हैं तो ये विश्व की तीसरी सबसे बड़ा महाद्वीप है। ठीक है, उत्तरी अमेरिका को कहा क्या जाता है? न्यू वर्ल्ड भी कहा जाता है, यानी नई दुनिया भी कहा जाता है। एक चीज और याद रखिएगा, अगर ये तो उत्तरी अमेरिका का गहनतम बिंदु पूछ लिया आपसे, अगर एशिया का गहनतम बिंदु पूछ लेता तो तब हो जाएगा मृत सागर ये। ठीक है, हाँ, ये असाई झील किसका है? ये असाई झील है, असल झील नहीं है, असाई झील है। ये अफ्रीका महादेश, अफ्रीका महादेश का गहनतम बिंदु है। और अगर ये वेंट्रल ट्रेंच की बात करते हैं तो ये अंटार्कटिक महादेश का गहनतम बिंदु है। क्लियर है, चलिए तो ये थे आज के क्वेश्चंस। अस्सी क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ डिस्कस किया हूँ। आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर वीडियो से आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिला है तो। और वीडियो में कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो हमारा कैसा लगा।
ये pdf इस वीडियो का मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, आप वहां से जाके ले सकते हैं। और इसके आगे के भी क्वेश्चंस मैंने इसमें डाल रखा है, मतलब 80 टू जो 100 क्वेश्चंस हैं प्लेटफॉर्म बुक का वॉल्यूम 2 का, वो भी मैं इसमें डाल रखा हूँ, जो कि मैथ्स और रीजनिंग से है, वो भी आप वहाँ सॉल्व कर सकते हैं। देखिए पहले आप ये pdf डाउनलोड कर लीजिएगा, खुद से बनाइएगा, उसके बाद ये वीडियो देखिएगा, फिर आप एनालिसिस कीजिएगा आपका कितना सही है कितना गलत है, जो कि आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।